Income tax return file करने के बाद Income Tax Refund का इंतजार कर रहे लोगों के लिए जरूरी खबर। Income Tax Refund का इंतजार कर रहे टैक्स पेयर्स को income tax विभाग ने एक फेक मैसेज से अलर्ट रहने को कहा है। विभाग ने चेतावनी दी है कि मोबाइल फोन या ईमेल पर आने वाले टैक्स रिफंड अप्रूवल के मैसेज फर्जी हो सकते हैं, इनसे सावधान रहने की जरूरत है। Income tax department ने टैक्स पेयर्स को ITR refund scam से सावधान रहने को कहा है। IT department ने टैक्स पेयर्स को जानकारी दी है कि फर्जी कॉल और पॉपअप नोटिफिकेशन जैसे ऑनलाइन स्कैम्स की संख्या में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। डिपार्टमेंट के अनुसार ऐसे फर्जी कॉल को पॉपअप नोटिफिकेशन में टैक्स रिफंड अवेल करने की बात कही जाती है। IT department में अपने एडवाइजरी ने कहा है कि यदि किसी टैक्स पेयर्स को ऐसा कोई फर्जी मैसेज मिलता है तो उसे मैसेज को IT department में आधिकारिक तौर पर वेरीफाई जरूर करें। जानकारी के लिए आपको बता दें, डिपार्टमेंट ने एक्स पर एक ऑफिशियली पोस्ट करके ये जानकारी दी है। आप ईमेल का जवाब ना दें या उन वेबसाइटों पर जरूर ना जाएं जो credit card number, bank account detail या किसी अन्य संवेदनशील जानकारी की रिक्वेस्ट करते हैं। बता दें कि Income Tax डिपार्टमेंट दिए गए ईमेल एड्रेस और टैक्स पेयर से संपर्क कर सकता है। IT विभाग ने एक्स पर कहा है कि फर्जी मैसेजेस इस तरह हो सकता है, आपको पंद्रह हजार रुपए का Income Tax Refund अप्रूव हुआ है, अमाउंट जल्द ही आपके अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया जाएगा, कृपया आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे वेरीफाई करें। यदि यही सही नहीं है तो कृपया नीचे दिए गए लिंक पर आप जाकर अपना अकाउंट वेरीफाई की जानकारी अपडेट करें। IT department ने टैक्स पेयर्स को ऐसे फर्जी धोखाधड़ी वाले मैसेज और ईमेल डिपार्टमेंट की आधिकारिक वेबसाइट पर भेजने को कहा है। यदि आपका कोई ऐसा ईमेल प्राप्त होता है या आपको ऐसे कोई मैसेजेस इस टाइप के जो भी आते हैं और आपको लगता है कि ये धोखाधड़ी वाला मामला है तो आप web manager at the rate income tax dot G O V dot in पर सेंड करना होगा और इसकी एक कॉपी आपको incident at the rate C E R T I N G dot O R G dot in पर आपको भेज जा सकती है। टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा है कि यदि आपको कोई फिशिंग मेल भी प्राप्त होता है तो आप incident at the rate C E R T I N dot O R G dot in पर सेंड करें। IT विभाग ने टैक्स पेयर्स को चेतावनी दी है कि टैक्स डिपार्टमेंट से होने का दावा करने वाले किसी व्यक्ति के फर्जी ईमेल या मेल का जवाब ना दें या ना ही कोई अटैचमेंट्स खोलें। आपको बता दें, Income Tax Refund पर रिफंड अकाउंट है जो Income Tax डिपार्टमेंट तब वापस ले देता है जब भुगतान किया गया टैक्स का अमाउंट रियल अमाउंट से ज्यादा होता है। टैक्स पेयर्स द्वारा रिटर्न की ई वेरीफाई करने के बाद Income Tax Refund प्रोसेस शुरू होती है। आमतौर पर रिफंड को बैंक अकाउंट में जमा होने में लगभग चार से पाँच सप्ताह का समय लगता है। इसके साथ ही आपको बता दें, Income Tax विभाग को कई शिकायतें मिली हैं जिनमें टैक्स पेयर्स के पास ऐसे पॉपअप मैसेजेस आ रहे हैं जिनमें टैक्स रिफंड अप्रूवल के नाम पे धोखाधड़ी की कोशिश की जा रही है। तो आप इन धोखाधड़ी से सावधान हो जाएं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देश दुनिया की तमाम और यूपी उत्तराखंड से जुड़ी खबरों के लिए आप न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।